हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका DSGuruji में। और फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं gk के ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो एग्जाम में जरूर जरूर पूछे जाएंगे। ये ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनमें से एक या दो क्वेश्चन ऐसे होंगे जो एग्जाम में जरूर जरूर पूछे जाएंगे, हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंस रखते हैं। और अगर दोस्तों आपको इनका आंसर्स मालूम हो तो आप भी इनके आंसर्स कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। इससे आपका क्या होगा, इससे आपका ही फायदा है। आप अपने आंसर के लिए डबल श्योर हो जाओगे तो आपकी गलती करने की जो संभावना रहेगी वो बहुत कम हो जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि तीन बीघा गलियारा किन दो देशों के बीच स्थित है? तो दोस्तों तीन बीघा जो गलियारा है वो स्थित है भारत और बांग्लादेश के बीच। अब ये भारत में जो है ये निकलता है वेस्ट बंगाल से बांग्लादेश की तरफ जाता है, जिसका नाम दिया गया है तीन बीघा गलियारा। इसके बाद आता है अगला क्वेश्चन कि धान का खेरा रोग किस तत्व की कमी के कारण होता है? तो दोस्तों जो धान का खेरा रोग है वो होता है जस्ते की कमी के कारण। अगर धान में क्या हो, जस्ते की कमी आ जाती है तो उसमें खेरा रोग हो जाता है। और इसके लक्षण भी होते हैं कि जो पत्ते होते हैं उन पर पीले धब्बे हो जाते हैं, या जो पौधा होता है वो बोना ही रह जाता है, या जो उसकी जड़ें होती हैं वो कत्थई रंग की हो जाती है। और ये जो रोग पाया जाता है ये पाया जाता है यूपी की जो तराई धान की जो किस्म है उसमें ये रोग अधिकतम पाया जाता है। इसके बाद आता है अपना अगला क्वेश्चन, बिहार सोशलिस्ट पार्टी की बैठक कहाँ हुई? तो दोस्तों बिहार सोशलिस्ट पार्टी जो है इसकी बैठक हुई थी पटना में। अब देखिए बिहार सोशलिस्ट पार्टी जो है ये बिहार कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी है, जिसका गठन हुआ था 1934 में। जेपी नारायण के द्वारा इसका गठन किया गया था और जेपी नारायण ही इसके सेक्रेटरी थे और इसके साथ ही जो नरेंद्र देवा थे वो इसके प्रेसिडेंट थे। इसके बाद आता है अपना अगला क्वेश्चन, भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? तो दोस्तों भारत के केंद्रीय बैंक के बारे में आप सब जानते होंगे। भारत का केंद्रीय बैंक है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ये सब बैंकों से अलग है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। ये जन सामान्य के लिए बैंक नहीं है, इसमें कोई जन सामान्य व्यक्ति खाता नहीं खोल सकता है। और इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1 अप्रैल 1935 में। और वर्तमान जो इसके गवर्नर जनरल है उनके बारे में आप सब जानते होंगे, उर्जित पटेल है और इससे पहले थे रघुराम जी राजन। इसके बाद आता है अगला क्वेश्चन, सरहुल किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? अब दोस्तों देखिए सरहुल जो नृत्य है ये लोक नृत्य है झारखंड राज्य का। अब झारखंड राज्य में दोस्तों एक ट्राइब है जिसको अपन बोलते हैं जनजाति। ये जनजाति है सरना जनजाति और इन जन, इस जनजाति द्वारा एक फेस्टिवल आयोजित किया जाता है जिसका नाम होता है सरना फेस्टिवल, जो इसके द्वारा मनाया जाता है। और इसी का जो ये डांस होता है इसे कहा जाता है सरहुल डांस जो झारखंड का लोक नृत्य है, प्रसिद्ध लोक नृत्य के रूप में जाना जाता है। इसके बाद आता है अपना अगला क्वेश्चन, 50 सेंटीमीटर से कम औसत वर्षा वाले भागों में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? दोस्तों अब देखिए, जिन क्षेत्रों में क्या हो 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा हो, अब जिसमें 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा हो मतलब सूत्र क्षेत्र जो है वो कैसा है, शुष्क है, तो वहां पर किस तरह के वन पाए जाएंगे? मरुस्थलीय वन, क्योंकि इस प्रकार के वनों को क्या होता है, पानी की आवश्यकता बहुत कम होती है और जो कांटेदार झाड़ियां हैं, कांटेदार वनस्पति है, उस प्रकार के वनस्पति इन वनों में पाई जाती है। इसी के कारण वहां पर क्या होती है, ये वनस्पति पाई जाती है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, नरसिंह मेहता कहाँ के प्रसिद्ध संत थे? तो दोस्तों नरसिंह मेहता जो थे वो थे गुजरात के प्रसिद्ध संत। अब इसके बाद आता है अगला क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस ने बोस ने आजाद हिंद फौज की कमान किस वर्ष संभाली? अब दोस्तों देखिए, आजाद हिंद फौज जो है उसको वर्तमान में जाना जाता है इंडियन नेशनल आर्मी के नाम से, भारतीय राष्ट्रीय आर्मी जिसके नाम से उसे जाना जाता है। और इसका गठन हुआ था 1942 में, इसका गठन हुआ था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे। और दोस्तों अगस्त में इसका गठन हुआ और जो सुभाष चंद्र बोस ने इसकी कमान संभाली थी वो संभाली थी 1943 ईस्वी में। इसके बाद है दक्षिण अमेरिका द्वार किसे कहा जाता है? तो दोस्तों दक्षिण अमेरिका का जो द्वार कहा जाता है, द्वार जो से कहा जाता है वो है वेनेजुएला। और यहाँ की जो कैपिटल है दोस्तों वो है काराकास, आपको ध्यान रखना है। हो सकता है ये जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन है, आपको कैपिटल्स ध्यान रखनी होगी ताकि अगर कोई भी आपसे पूछे तो आप फटाक से उन्हें बता सको। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, ऋग्वैदिक काल में सबसे पवित्र नदी कौन सी थी? तो दोस्तों सबसे पवित्र नदी मानी जाती है सरस्वती। इसने जो है महत्वपूर्ण भाग निभाया है ऋग्वेद के समय। इसे माना जाता है कि जो सरस्वती नदी है, सरस्वती माता है, उसी का ये ओरिजिन माना जाता है और ये राजस्थान में स्थित बताई जाती है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, छायावादी युग का प्रवर्तक किसे माना जाता है? अब दोस्तों देखिए, छायावादी युग के जो प्रवर्तक हैं वो है जयशंकर प्रसाद, कवि हैं ये। इनका जो जन्म हुआ था वो हुआ था 30 जनवरी 1890 को और इनकी मृत्यु हुई थी दोस्तों 15 नवंबर 1937 को इनकी मृत्यु हुई थी। और इसकी इनकी जो प्रसिद्ध कविताएं थी, कृतियां भी मैं आपको बता देती हूँ, हो सकता है पूछा जाए कि ये किसकी कृति है तो आप ध्यान रखना। एक तो इनकी कृति स्कंदगुप्त, एक चंद्रगुप्त और एक है इनकी कृति कामायनी, जिनके लिए इनको पुरस्कार भी मिला था। और जो छायावाद है, अब छायावाद के बारे में जो है चार स्तंभ छायावाद के माने जाते हैं। एक तो है जयशंकर प्रसाद जिनको इसका प्रवर्तक कहा जाता है, एक है निराला और एक है सुमित्रा नंदन पंत और एक है महादेवी वर्मा, जिन्हें छायावाद के चार स्तंभों के रूप में जाना जाता है। तो इन चारों का भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद है वल्लभाचार्य ने अपने मत का प्रचार कहाँ किया? तो दोस्तों वल्लभाचार्य जो है उन्होंने अपने मत का प्रचार किया गुजरात और राजस्थान में। इनका जो मत था वो था दोस्तों वैष्णव मत, इनका मत था, ये भी आपको ध्यान रखना है।
इसके बाद है दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन कब होता है? तो दोस्तों इसके बारे में आप सबको जानकारी होगी, 21 जून का जो दिन होता है वो दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा होता है। अब अगला क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको बताना है, the man who divided India पुस्तक किसकी रचना है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट आप मान के चलो, हो सकता है एग्जाम में आ जाए। तो ये जो है ये लिखी है रफीक जकारिया ने। ये मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में लिखी गई एक पुस्तक है the man who divided India. एक व्यक्ति जिसने क्या हुआ, इंडिया को तोड़ दिया, उसके बारे में इस लेखक ने लिखा है, जिनका नाम है रफीक जकारिया। इसके बाद है कारकोट वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? तो दोस्तों कारकोट वंश का जो सबसे शक्तिशाली शासन था वो था दोस्तों लालिदित्य मुक्तापीड। ये यहाँ का शासक था और ये कश्मीर जो रीजन है वहां पर इन्होंने शासन किया था लालिदित्य मुक्तापीड ने। इसके बाद है संघाई फाइव संगठन का गठन किस वर्ष किया गया? तो दोस्तों इसका जो गठन हुआ वो हुआ था वर्ष 1996 में संघाई फाइव का। इसके बाद है भारत का दूसरा सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रीय सम्मान कौन सा है? तो दोस्तों इस बारे में मैं आपको बता दूं, जो भारत का दूसरा सर्वश्रेष्ठ राष्ट्रीय सम्मान है इसके बारे में आप सब जानते होंगे। दूसरा पद्म विभूषण है, पहला भारत रत्न है और तीसरा है पद्म भूषण। ये तीन प्रमुख राष्ट्रीय सम्मान के रूप में जाने जाते हैं भारत में। और जो पद्म विभूषण सम्मान है दोस्तों इसकी शुरुआत हुई थी 2 जनवरी 1954 में। और दोस्तों सबसे पहले जो ये सम्मान दिया गया था पद्म विभूषण, ये दिया गया था सत्येंद्र नाथ बोस को, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आ जाता है अगला क्वेश्चन खैबर दर्रा। अब दोस्तों खैबर दर्रे के बारे में आपको जानकारी होगी तो बताइए ये किस देश में स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है, खैबर दर्रा स्थित है पाकिस्तान में। ये एक माउंटेन पास है, मतलब माउंटेन का रास्ता है, ये पर्वतीय रास्ता है ये खैबर दर्रा। और दोस्तों ये जो है नॉर्थ वेस्ट पाकिस्तान में स्थित है। इसके बाद आता है अपना अगला क्वेश्चन। आप देखिए संविधान से रिलेटेड भी क्वेश्चन हमने यहाँ पर आपके लिए लिए हैं कि किस अनुच्छेद द्वारा मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम प्रतिबंधित है। तो दोस्तों ये अनुच्छेद है अनुच्छेद नंबर 23। इसमें कहा गया है कि अगर मानव से दुर्व्यापार करवाया जाए या उससे बलात् श्रम करवाया जाए, मतलब अगर किसी व्यक्ति की इच्छा ना हो कोई कार्य करने की और उनसे जबरदस्ती श्रम करवाया जाए तो इसका प्रतिबंध है, ये कहा गया है अनुच्छेद 23 द्वारा। अगर कोई ऐसा करवाता है तो उसे दंडित भी किया जाता है। इसके बाद है अंग्रेजों का पेंशनर बनने वाला पहला मुगल बादशाह कौन था? तो दोस्तों अंग्रेजों का जो पेंशनर बनने वाला पहला मुगल बादशाह थे वो थे शाह आलम द्वितीय, जिन्होंने सबसे पहले पेंशनर बने थे ये मुगल बादशाह। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, अब आपको बताना है खिलाफत कमेटी का गठन किस वर्ष और कहाँ किया गया था? तो दोस्तों खिलाफत कमेटी के बारे में आपको बताना है। तो इसका गठन हुआ था 1920 ईस्वी में, बम्बई में इसका गठन किया गया था। इसके बाद है विद्यापति किस भाषा के प्रसिद्ध कवि थे? तो दोस्तों विद्यापति जो थे एक बहुत ही अच्छे कवि थे और इनकी जो भाषा थी वो थी मैथिली भाषा में। इन्होंने अपनी बहुत सी कृतियां लिखी है और बहुत सी कृतियों के लिए इन्हें सम्मान भी प्राप्त हुआ है। इसके बाद है फेराडे का नियम। अब दोस्तों आपको बताना है फेराडे का नियम किससे संबंधित है, तो ये संबंधित है विद्युत अपघटन से, ये फेराडे का नियम संबंधित है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, अरब यात्री सुलेमान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो दोस्तों जो अरब यात्री सुलेमान है वो भारत आए थे मिहिर भोज के शासनकाल में। इसके बाद है अपना अगला क्वेश्चन। अब आपको बताना है दोस्तों बांधों से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे और एग्जाम में जरूर जरूर पूछे जाएंगे। देखिए सबसे पहले आपको बताना है टिहरी बांध कौन सी नदी पर बना हुआ है और कहाँ पर ये स्थित है, तो बताइए दोस्तों। तो ये जो बांध है ये स्थित है भागीरथी नदी पर जो प्रतापनगर के पास है उसमें, और उत्तराखंड में ये स्थित है टिहरी बांध, ध्यान रखना है आपको। इसके बाद है लखवार बांध के बारे में बताइए दोस्तों, कौन सी नदी पर स्थित है, कहाँ पर स्थित है, बताइए। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो होगा यमुना नदी पर देहरादून के पास में उत्तराखंड में ये स्थित है। इसके बाद आता है अपना अगला क्वेश्चन, इडुक्की एब इडुक्की आर्च बांध, जिसे कहा जाता है दोस्तों इडुक्की एब कहो या इडुक्की कहो एक ही बात है, आर्च बांध इसे कहा जाता है, या तो इडुक्की कह दो या इडुक्की आर्च बांध कह दो। ये कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है पेरियार नदी पर के पास में तोड़ूपले केरला में ये स्थित है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन अपना कि भाखड़ा बांध। अब दोस्तों भाखड़ा बांध के बारे में तो आप सबको जानकारी होगी ही। ये जो बांध है सतलुज नदी पर बिलासपुर के पास में स्थित है, हिमाचल प्रदेश में। इसके बाद आता है अपना पकाल दुल बांध। अब ये कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये बांध स्थित है मरुसुदन नदी पर किश्तवाड़ के पास में, जम्मू कश्मीर में ये बांध स्थित है, आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आता है अपना अगला क्वेश्चन, सरदार सरोवर गुजरात बांध। अब दोस्तों देखिए सरदार सरोवर गुजरात बांध ये कहाँ पर स्थित है? ये गुजरात में स्थित होगा क्योंकि पहले ही पता चल चुका है यहाँ से। ये नर्मदा नदी पर बनाया गया बांध है दोस्तों, जो राजपीपल के पास में स्थित है, जो है गुजरात में। तो दोस्तों ये बांध है सरदार सरोवर बांध। इसके बाद है अगला श्रीशैलम बांध। अब दोस्तों श्रीशैलम बांध जो है वो बनाया गया है कृष्णा नदी पर नंदी कोटकुर के पास में, जो आंध्र प्रदेश में स्थित है। इसके बाद है रंजीत सागर बांध, ये रवि नदी पर पठानकोट के पास में बनाया गया है, जो पंजाब में स्थित है। इसके बाद है बगलिहार बांध। तो दोस्तों ये बांध स्थित है चेनाब नदी पर रामबाण के पास में, जम्मू कश्मीर में ये स्थित है। इसके बाद है चेमेराई बांध, ये स्थित है रवि नदी पर पर भटियात के पास में हिमाचल प्रदेश में। इसके बाद है चेरुठोनी बांध। अब चेरुठोनी जो बांध है ये स्थित है नदी पर, चेरुठोनी नदी पर तोड़ूपोले के पास में केरला में ही ये स्थित है। इसके बाद है पोंग बांध। अब देखिए पोंग बांध जो है ये बीस नदी पर डेरा गोपीपुर के पास में हिमाचल प्रदेश में स्थित है। इसके बाद है जमरनी बांध। अब जमरनी जो बांध है वो गोला नदी पर नैनीताल के पास में स्थित है, जो उत्तराखंड में है। इसके बाद है सुबनसिरी लोअर बांध। अब ये जो बांध है दोस्तों ये स्थित है सुबनसिरी नदी पर लोअर सुबनसिरी के पास में स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। इसके बाद आता है रामगंगा बांध। रामगंगा नदी पर लेंसडोन के पास में उत्तराखंड में ये बांध स्थित है। इसके बाद है नागार्जुन सागर बांध, तो ये कृष्णा नदी पर गुरुजला के पास में आंध्र प्रदेश में स्थित है। इसके बाद है कक्की बांध, तो कक्की बांध जो है कक्की नदी पर रानी के पास में केरला में ये स्थित है। इसके बाद है नगी बांध, तो नगी नदी पर जमुई के पास में बिहार में ये नगी बांध स्थित है। इसके बाद है सलाल, जिसे रॉकफिल एंड कंक्रीट, जो रॉकफिल और कंक्रीट बांध है दोस्तों, ये चेनाब नदी पर गुल गुलाबगढ़ के पास बना हुआ है जम्मू कश्मीर में, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद है लख्या बांध, तो लख्या होल नदी पर मुदीगेरे के पास में कर्नाटका में ये बांध स्थित है। इसके बाद है सोलियर बांध, सोलियर नदी पर पोलाची के पास में तमिलनाडु में ये बंधा बना हुआ है। तो दोस्तों बहुत से बांध ऐसे हैं जिनका नाम उनकी नदियों के नाम पर ही रखा गया, तो आपको याद रखने में बहुत आसानी होगी। नदियों के नाम याद रखें तो बांध के नाम भी आपको याद रह जाएंगे। इसके बाद है अगला क्वेश्चन है कोयना बांध। अब कोयना बांध जो है वो भी कोयना नदी पर स्थित है, तो बांध का नाम क्या है, नदी पर आधारित है, तो ये कोयना नदी पर पतन के पास में महाराष्ट्र में स्थित है। इसके बाद है इदम लयर बांध। अब इदम लयर जो बांध है वो इदम लयर नदी पर देवी कोलम के पास में केरला में स्थित है। इसके बाद है सुपा बांध, तो ये काली नदी पर सुपा के पास में कर्नाटक में स्थित है। इसके बाद है करजन बांध। अब ये करजन नदी पर जो राजपीपला है वहां पर ये स्थित है गुजरात में। इसके बाद है गौतम बुद्ध को किस रात्रि के दिन ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो दोस्तों जो गौतम बुद्ध हैं उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी बैसाखी पूर्णिमा के दिन। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। बाकी जानकारी के लिए आप DSGuruji के साथ जुड़े रहें। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इस पर लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना। Thank you so much friends, thanks for watching.